नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. Congress के पूर्व अध्यक्ष और वायनाड से सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब नए-नए समीकरण बनते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि कहीं ना कहीं महागठबंधन देखने को मिल सकता है। साल 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और इस साल 9 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने को जा रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो केंद्र से सत्ता से बीजेपी को हटाने के लिए, बीजेपी को हराने के लिए यहां पर तमाम बड़ी-बड़ी रणनीतियां बनाना शुरू हो चुकी हैं विपक्ष की तरफ से। ऐसे में यहां पर अगर रुख किया जाए यूपी की सियासत की तरफ, कहा यह जाता है कि यूपी की सियासत में अगर जीत हासिल कर ली जाए तो कहीं ना कहीं दिल्ली की सियासत के दरवाजे खुद पर खुद खुल ही जाते हैं। वहीं अगर रुख किया जाए यूपी में यादव कुनबे की तरफ, एक अलग ही रुतबा और वर्चस्व है यादव कुनबे का समाजवादी पार्टी का। समाजवादी पार्टी वो पार्टी है जिसने कई पार्टियों के साथ गठबंधन किया, लेकिन नतीजे जैसा चाहती थी समाजवादी पार्टी वैसे नहीं मिले। एक बार फिर से कहीं ना कहीं यहां पर गठबंधन की तरफ रुख करते हुए नजर आ सकते हैं राहुल गांधी या फिर अखिलेश यादव। इस रिपोर्ट के जरिए आपको समझाना चाहेंगे कि कहीं ना कहीं कांग्रेस से महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा की अहम रणनीतियां आगे चलकर जरूर देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि आपको याद दिला दें जब भारत जोड़ो यात्रा यूपी पहुंची थी तब अपना दल कमेराबादी से सिराथू सीट से सपा विधायिका pallavi patel ने कहा कि उन्हें बहुत ही खुशी होगी अगर अखिलेश यादव राहुल गांधी दोनों ही बड़े भाई एकजुट हो जाते हैं और इसके बारे में वह प्रियंका गांधी वाड्रा से बातचीत करेंगी। लेकिन ऐसे में देखा जाए तो इसी बीच यहां पर कांग्रेस के नए अध्यक्ष mallikarjun kharge ने अहम फैसला लिया, एक बैठक बुला ली, जहां एक तरफ संसद बजट का सत्र जारी है, वहीं दूसरी ही तरफ संसद कक्ष में उन्होंने विपक्षी दलों के साथ एक बैठक बुलाई। जी हां, वो विपक्षी दल जिनकी यहां पर समान विचारधारा देखने को मिलती है और इस बैठक में प्रोफेसर राम गोपाल यादव भी नजर आए हैं। जी हां, प्रोफेसर राम गोपाल यादव जिन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि समाजवादी पार्टी की वजह से कहीं ना कहीं केंद्र से सत्ता से बीजेपी को हटना पड़ सकता है। बीजेपी के राज्य में यहां पर महंगाई, बेरोजगारी से त्रस्त नजर आ रही है जनता और ऐसे में चाचा शिवपाल सिंह यादव के साथ साथ राम गोपाल यादव ने भी मोर्चा खोलना शुरू कर दिया है। तो यहां पर अब सवाल यही उठते हैं, क्या pallavi patel ने जो बातें कही, mallikarjun kharge ने जो बैठक बुलाई है विपक्षी दलों के साथ, कहीं ना कहीं यहां पर रणनीतियों पर चर्चा हुई है इस बैठक में, तो ऐसे में प्रियंका गांधी वाड्रा कहीं ना कहीं क्या संपर्क करती हुई नजर आ सकती हैं? क्या यहाँ पर उनकी तरफ से कोई पहल देखने को मिलेगी अखिलेश यादव की तरफ, समाजवादी पार्टी की तरफ? क्या वाकई में यहाँ पर कांग्रेस और सपा का गठबंधन होता हुआ नजर आएगा दो हजार से पहले, ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि अखिलेश यादव का दावा ये है कि लोकसभा चुनाव में जीत हासिल करनी और 2027 में अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनते हुए देखना चाहते हैं शिवपाल सिंह यादव। ऐसे में यहाँ पर रणनीतियों पर रुख किया जाए तो जरूर कोई बड़ी यहाँ पर रणनीति बनती हुई देखी जा सकती है। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। देखना होगा क्या प्रियंका गांधी वाड्रा सपा और कांग्रेस का गठबंधन कराएंगी या फिर नहीं, या फिर यहाँ पर अलग तरीके से ही दोनों ही पार्टियां चलती हुई नजर आएंगी। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।